नमस्कार दोस्तों, वेलकाम टू नेट दिक्षा, आज के एस वीडियो में हम देखेंगे डेल की लैपटॉप में किस तरीके से रैम को आपगरेट किया जाता है, मतलब रैम अब लगा सेकतो, वही हम पूरा देखने वाले, उससे पहले आप पहले शेक कर लिजे, आपके जो आपने कॉम्पीटर में इस तरीके से इंस्टॉल कर लिजेगा, जैसे कि यहां पर 64-bit और 32-bit जोनों है, जैसे कि मैं 64-bit मेरा सिस्टेम है, तो मैं वाला जो है, इसमें रान किया है, तो आभी देखिए मेरा कॉम्पीटर का पूरा डीटेल यहां पर बता रहा है, मतलब दे यहां पर मादरवोड कॉम्पीटर का है, यह है मादरवोड के नाबर, राम स्टिक लेकर आया है, 8GB का, जो मैं इसमें ढालूंगा, और 4GB है, तो 12GB हो जाएगा, तो दोस्तों यह है, सामसुंग के राम स्टिक, जो 8GB है, और यह DDR3 है, DDR3, तो मेरा जो लगा हुआ है, वो है यह है, made in Philippines, और यह है, made in Korea, और दोनों यह सामसुंग का है, जो लगा हुआ है, उसको भी मैं आभी देखा तहूं, खोलने का बाद, वो भी 4GB सामसुंग का है, यह भी सामसुंग का है, तो दोस्तों देखिए, यहां पर मेरा पास स्क्रूडाइवर के सारे बंस्यास मैंने अल्रेडी रखा है, जैसे के आपको बता रहे है, और यह मेरे पास जो है, राम स्टीक लेका है, या समसुंग का 8ZP, और मेरे पास एक स्क्रूडाइवर और है, जो हमें बाद में लगेगा, तो सबसे पहले हम इसको क्या करेंगे, शटडाउन किया हुए सिस्टेम, और इस इसको बोलते है, यह गूट प्रैक्टीज है, आपको बैटरी रिमॉट करने के बाद इसको पावर बोटन को 2-3 सेगंड के लिए प्रेश करकर रखना है, जो ऐसे हम भी कर रहा है, जो भी इसमें पावर है, वो पूरा एड्जॉस्ट हो जाएगा, ठीके, इसलिए हमने दो इस पैनल को रिमॉट करने, इसको रिमॉट करने के लिए सिंपली यहाँ पे जो ग्याद दिया हुआ है, इसमें इस तरीके से धीरे से करना है, ज्यादा प्रेशर लाएगा तो तूटने का पूरा चांसे है, और एक बाद तूट जाएगा तो यह पूरा डैमेस हो जाएग ठीक है, इसको इस तरीके से, देखिए, पूरा ना जामाने का मोबाइल का बैक कवर ऐसे रिमॉट करते हैं, इसमें उसी टेकनिक से करना है, जहाँ पे भी ज्यादा हाड लगे तो हाँ भी इसको लगा गए इस तरीके से, देखिए आसाने से यह खुल गया है, इसका बैक क हम अभी क्या करेंगे, इसको यहाँ पर डालेंगे और नया वाला को यहाँ पर डालेंगे, यह रहा सामसुंग के 8GB RAM स्टिक, इसका करते हैं अन्बॉक्सिंग, इसका तो कुछ बगरा है नहीं, यह ऐसा ही मिला मुझे, इसका इन्वोईस में लास्ट में आपको शेयर करता हूँ, क्या प्राइस है, सब कुछ अब देख पाएंगे, यह है इसका कुछ अन्बॉक्सिंग, और यह खुल गया, ठीक है, और हमारा यह है RAM, यहाँ पर कुछ लिखा हुआ है, अभी क्या लिखा है, यह देख पर मुझे नहीं पता है, कुछ इस टेप का लिखा हुआ है, और जिस दुकांचे मैं ने लिया है, वो जेनुएन करके मुझे दियागी, कि मैं काफी शालो से उनका पस से कोई की आइटम्स ले रहा हूँ, ठीक है, उसका लोकेशन बगर अभी मैं आपको शेयर कर दोंगा वीडियो का डिस्क्रिप्शन में, चलो आभी इसको लगाते ह हैं यहां पर, इसको open करने के लिए दोख पीन है इस तरीका का, simply थोड़ा सा इस तरीके से pull करना है और रहा जाता है, देखिए, यसे इसको खिसेंगे इससे बहार आ जाता है, तो चुली इसको रैंड देते हैं यहां पर, और इसको यहां पर डाल लेते हैं, नया वालेकू एक बार में चला गया है यह देख भार हुआ यह देख पर चीडिन इस फोर जी बी को भी हमें हाप डालेंगे अब यह अब लग्या है सही तरहेक्षा आपको मैं एक बार पूरा देखा देता हूं इस तरी में अब हम यह वैक क्वार लगाना है तो वेक कपर का ये जो साइड है ये जो साइड है यहाँ पर देखिए बहुत सरा इस तरीके का होल है उसमें मैसिंग होना चाहिए तो देखिए मैसिंग हो गया और ये हो गया करना है ये पुरी तरह लग गया है कोई पर भी उच्छा नहीं है अब इस कुरू दो स्कुरू टाइट करना है हलका सा और अभी दूसरे स्कुरू में नहीं दर ही रखा है ठीक है लग गया है अभी हम बैटरी डाल देते हैं बैटरी भी हमने ओपन करके रखा था तो बैटरी का भी डाल देते हैं तो बैटरी लाग चुका है छलिए इसको आन करेंगे अभी अभी हमारा चार्जिंग हो रहे हैं तो फाइनली देख सेक तो डेल का लोगो आ चुका है शायद इसमें चार्जिंग नहीं थे और कुछ स्टैक पर प्रॉब्लम होगा देखते हैं आपके सामने यह डिस्पले क्या मैसेज दिखाता है तो यहाँ पर मैसेज इन्वेलिट कॉन्फेगरेशन इन्फेगरेशन प्लीज रान सेटाप प्रॉग्राम टाइम टाइम अप डे नॉट सेट प्लीज रान सेटाप प्रॉग्राम अलार्ट दा इहाँ पर कॉंटीन्यू का ऑप्शन आ रहा है और बायो सेटाप्स का ओप्शन आ रहा है और डाइगोनेसिस का ओप्शन आ रहा है चलो यह कंटीन्यू कर दिया मैंने फिरसे बूट हो राए सो दोस्तो फाइनले आप देख सकतो यहाँ पर सिस्टम पुड़ी तरह चालू हो चुका है तो चलो हम आभी जाएंगे सिस्टम में दिस पीसी और प्रोपाटी में तो दोस्तों यहां पर देख पार हो श्यायं आसे गेसमस को सिस्टमे कुछ में यहां यहां पर जाने का बाद प्रॉफामिंच में जाते हैं और यहल मेम्मरी पुरा इतना मिल रहा है यहां इतना यूस हो रहा है भी फिलल यहां भी दिखा रहे हैं टूइल जीवी डीडियार थ्री देख पर रहे हो तो दोस्तों आपके सामने यह रहा है इन्वाइस कि इसका प्राइस देखा देता हूं मैं आपको 2124 रुफ़े है और एमाजन में जाएंगे तो इसका प्राइस 3,500 का उपर मिलेगा एमाजन फ्लिपकॉट में और इसका ओफिशल वेबसाइट में तो इसका प्राइस काफी जादा है और भी अगर आप डेल का ओफिशल स्टोर में जाएंगे तो आपको 5000 का इसके लिए देना पोड़ेगा तो यहाँ पर देखिए यह मैं आपको डिस्क्रिप्शन देखा दे रहा हूं जूम कर रहे ठीक है और यहाँ पर देख पर आप 8GB DDR3 राम समसॉंग तो गाइस उम्मीद कर द अगर देखिए यहाँ पर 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 देखिए यहा